राधे राधे दोस्तों तो हम बात कर रहे हैं अभी जीवित्पुत्रिका यानी जिउतिया हमारे बिहार यूपी में होता है, जो कि पुत्र के लिए किया जाता है। तो jiutiya kab hai, उसका नहाए खाए कब है और उसका शुभ मुहूर्त क्या है, चलिए हम जानते हैं। तो जिउतिया व्रत का नहाए खाए है 24 सितंबर को 2024 यानी इस साल में 24 सितंबर को पड़ रहा है और नहाए खाए, और 25 को पड़ रहा है, बुधवार दिन पड़ रहा है, जितिया का व्रत रखा जाएगा। और जितिया का शुभ मुहूर्त है हिंदू पंचांग के अनुसार अष्टमी तिथि का प्रारंभ 24 सितंबर 2024 को दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट पर हो रहा है। साथ ही अष्टमी तिथि का समापन 25 सितंबर दोपहर बारह बजकर दस मिनट पर होगा। ऐसे में उदय तिथि के अनुसार जितिया व्रत बुधवार पच्चीस तिथि पच्चीस सितंबर को रखा जाएगा। ठीक है, जितिया व्रत तीन दिन होता है, इसलिए नहाए खाए से पारण तक पूरे दिन न, न, पूरे तीन दिन के नियम मानने चाहिए। पहले दिन नहाए खाए है, दूसरे दिन निर्जला व्रत रखा जाता है, इसलिए तीसरे दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि करके पूजा पाठ करने के बाद ही व्रत का पारण करें। इस दिन भगवान सूर्य देव की भी पूजा की जाती है। जिउतिया व्रत में लोग अक्सर जिसके बेटे नहीं होते या बेटी नहीं होती आ, वो करते हैं। जितिया व्रत के पहले दिन महिलाएं सूर्योदय से पहले जाकर स्नान करके पूजा करती हैं और फिर एक बार भोजन ग्रहण करती है। उसके बाद पूरा दिन निर्जला व्रत रखती हैं। इसके बाद दूसरे दिन सुबह सवेरे स्नान करके पूजा पाठ करके फिर पूरा दिन निर्जला रखती हैं। व्रत के तीसरे दिन महिलाएं पारण करती हैं। तो जिस महिलाओं को पता नहीं है, जो फर्स्ट बार कर रही हैं, वो आ, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पढ़ें क्या होता है। और सूर्य को अर्घ देने के बाद ही महिलाएं अन्न ग्रहण कर सकती हैं। मुख्य रूप से पर्व के तीसरे दिन आप मड़ुआ की रोटी, नोनी का साग खाएं। अष्टमी को प्रदोष काल में महिलाएं जीव जीमूतवाहन की पूजा करती हैं। जीमूतवाहन की कुशा से निर्मित प्रतिमा को धूप, दीप, अक्षत, पुष्प, फल आदि अर्पित करके ही पूजा की जाती है। इसके बाद साथ ही मिट्टी और गाय के गोबर से सियारन और चील की प्रतिमा बनाई जाती है, जो चीलो सियारन हम लोग हमारे बिहार में बोला जाता है, उसका प्रतिमा बनाई जाती है। उसके बाद माथे पर लाल सिंदूर का टीका लगाया जाता है। पूजन समाप्त के बाद जीवित्पुत्रिका व्रत की कथा सुनी जाती है। जीवित्पुत्रिका का कथा हम अगले एपिसोड में आप लोग को बताएंगे, जो कि हमारे ये ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा वीडियो, इसलिए हम
जितिया व्रत क्यों रखा जाता है काफ़ी महिलाएं पूछेंगी। तो इस दिन महिलाएं अपनी संतान की लंबी आयु और स्वस्थ जीवन के लिए 24 घंटे का निर्जला व्रत रखती हैं। हर साल ये आ,
अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन जीवित्पुत्रिका का व्रत रखा जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जितिया व्रत को करने से संतान का उम्र लंबी होता है और जो आने वाले संकट होती है वो टल जाती है। जितिया व्रत क्यों रखा जाता है, इसके पीछे एक पौराणिक कथा भी है जो कि हम दूसरे एपिसोड में बताएंगे। जितिया व्रत को कई जगह पर जीवित्पुत्रिका, जिउतिया के नाम से भी जाना जाता है। जैसे छठ मनाया जाता है उसी तरह जितिया व्रत का प्रारंभ भी आरंभ नहाए खाए के साथ होता है। तो चलिए आखिर जितिया व्रत की शुरुआत कैसे हुई थी, इसकी पौराणिक पौराणिक कथा हम अगले एपिसोड में बताएंगे। सो आप लोग हमारे चैनल पर बने रहे और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है।